हमीरपुर में हुई दोनों घटनाओं को लेकर अभी तक आरोपियों की गिरफ्तारी न होने और ग्रामीणों पर ही कार्रवाई करने को लेकर समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने किया हल्ला बोल। उत्तर प्रदेश सरकार को ज्ञापन सौंपने की तैयारी में समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता। पूरा मामला जनपद हमीरपुर का है, जहां पर राठ कोतवाली और जरिया थाने को लेकर हुई अलग अलग घटनाओं में पुलिस द्वारा अभी तक आरोपियों को गिरफ्तार नहीं किया गया, जबकि ग्रामीणों पर ही मुकदमा पंजीकृत कर दिया गया, जिसको लेकर भारतीय जनता पार्टी ने भी नाराजगी जताई थी। लेकिन अब समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने इस कार्यशैली को लेकर हल्ला बोल कर दिया। समाजवादी पार्टी के कई विधायकों के साथ कार्यकर्ताओं ने उत्तर प्रदेश शासन को ज्ञापन सौंपने की तैयारी कर ली है। आपको बता दें कि तीन तारीख को राठ कोतवाली के ग्राम ददरी में पृथ्वीराज और उसके पुत्र पूर्व प्रधान की हत्या को लेकर ग्रामीणों में आक्रोश व्याप्त है। तो वहीं अभी सिर्फ दो महिलाओं को गिरफ्तार करके पुलिस ने जेल भेजा है, जबकि मुख्य आरोपी खुलेआम घूम रहे हैं। इसी प्रकार ग्राम छिवोली में संदिग्ध अवस्था में व्यक्ति का शव मिलने से हड़कंप मच गया था, जिसको लेकर ग्रामीणों ने सड़क जाम कर दी थी और कबूतरा डेरा में ग्रामीणों के द्वारा आगजनी की गई थी। पुलिस ने 200 ग्रामीणों पर मुकदमा पंजीकृत कर दिया था, जिसको लेकर ग्रामीण भारतीय जनता पार्टी की विधायक मनीषा अनुरागी के पास ज्ञापन लेकर पहुंचे थे। लेकिन अब कई राजनीतिक पार्टी आंदोलन में राजनीतिक रूप देने के लिए आगे आ रही है। उत्तर प्रदेश सरकार को घेरने के लिए समाजवादी पार्टी के सैकड़ों कार्यकर्ताओं ने एक मीटिंग कर आगे की कार्रवाई करने का ऐलान किया।
हम कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम सरकार से मांग करते हैं कि पीड़ित पक्ष को न्याय मिले और गांव के निर्दोष व्यक्तियों को छोड़ा जाए और इस तरह से महिलाओं के साथ घर में घुसकर जो छीना झपटी और बदतमीजी की है, कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
देश में नकली शराब का कारोबार फल फूल रहा है। एक बार फिर वो घटना सामने देखने को आई जब उत्तर प्रदेश के अंदर सरकार के इशारे पर नकली शराब का कारोबार हो रहा है और उसमें कोई अपना पैसा लेने जा रहा है, उसकी हत्या कर दी जा रही है जहरीली शराब पिला करके। जिसकी हत्या हो रही है उसको न्याय नहीं मिल रहा, उसके मुलजिम खुले घूम रहे हैं और जिन्होंने इंसाफ की मांग करी ऐसे लोगों पर मुकदमा दर्ज हो रहा है। और मुकदमे के भी अलावा जिन लोगों का मुकदमे में भी नाम नहीं है, ऐसे निर्दोष लोगों की लगातार गिरफ्तारी करके दहशत फैलाने का काम किया जा रहा है। ये सरकार लगातार अपराधियों के हाथ की कठपुतली बनी हुई है। आम जनमानस अपने को पीड़ित और डरा हुआ महसूस कर रहा है। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी ने इस महत्वपूर्ण घटना का संज्ञान लिया है। हम लोगों ने पीड़ित परिवार के दर्द को समझा है, जाना है।
हमीरपुर यूपी से अनिल कुमार की रिपोर्ट।